दोस्तों, बासी खाना सेहत के लिए हानिकारक माना जाता है, लेकिन आपको ये जानकर हैरानी होगी कि हर बासी खाना सेहत को नुकसान नहीं पहुंचाता है। कुछ खाने की चीजें ऐसी भी होती हैं जो बासी होने के बाद सेहत को ज्यादा फायदा पहुंचाती हैं, जिनमें से एक गेहूं है। गेहूं के आटे से बनी रोटियों को सबसे ज्यादा पौष्टिक और जल्दी पचने वाला माना जाता है, लेकिन इन रोटियों के गुण तब और भी बढ़ जाते हैं जब ये बासी हो जाती है। ज्यादातर घरों में गेहूं के आटे की ही रोटी बनाई जाती है। ज्यादातर भारतीयों में जरूरत से ज्यादा खाना बनाने की आदत भी होती है, जिस वजह से अक्सर घरों में रोटियां बच जाती हैं। बचे हुए रोटी को या तो फिर जानवरों को दे देते हैं या फिर डस्टबिन में डाल देते हैं। तो आज इस वीडियो में हम आपको बासी रोटी खाने के फायदों के बारे में बताने वाला हूं, जिसको जानने के बाद आप भी बासी रोटी को कभी भी फेंकेंगे नहीं। अगर आपके घर में रात को रोटी बच जाए तो उसे फेंके नहीं, सुबह उठकर उन रोटियों को फीके दूध में पाँच मिनट के लिए भिगो कर रख दें और उस दूध के साथ उस बासी रोटी का सेवन करें। अगर आप इस तरह से बासी रोटी का सेवन सुबह खाली पेट करेंगे तो आपके शरीर को कई फायदे होंगे। खास करके डायबिटीज पेशेंट वालों को दूध के साथ बासी रोटी खाकर देखें, आप देखेंगे कि दो से तीन महीने में शुगर लेवल नॉर्मल हो जाएगा। डायबिटीज क्यों होता है ये जानना भी जरूरी है। आपके शरीर में पेनक्रियाज नाम का ऑर्गन है, वो इंसुलिन को कम प्रोड्यूस कर रहा है। इंसुलिन का काम क्या है? शुगर को एनर्जी में कन्वर्ट करना। अब जो आपके खून में शुगर है वो इंसुलिन कम बनने की वजह से एनर्जी में कन्वर्ट नहीं हो पा रहा है, इस वजह से आपकी बॉडी में शुगर का लेवल बढ़ रहा है। अब अगर आप इंसुलिन के प्रोडक्शन को बढ़ा लेंगे तो ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी और डायबिटीज जड़ से खत्म हो जाएगी, जिनमें बासी रोटी आपकी मदद करेगी। जब सुबह आप खाली पेट बासी रोटी खाते हैं तो उसके अंदर के अच्छे बैक्टीरियाज आपके पेनक्रियाज को मजबूती देती हैं, जिससे आपका पेनक्रियाज इंसुलिन के हार्मोन्स के प्रोडक्शन को धीरे-धीरे बढ़ाने लगता है और तीन महीने के अंदर अंदर इंसुलिन की प्रोडक्शन इतनी ज़्यादा हो जाती है जितनी आपकी बॉडी को ग्लूकोज को एनर्जी में कन्वर्ट करने के लिए चाहिए होता है, जिससे आपकी डायबिटीज जड़ से खत्म हो जाती है और बाद में आपको डायबिटीज की दवाई भी नहीं खानी पड़ेगी। अगर आपके शरीर में किसी भी प्रकार का दर्द रहता है, घुटनों का दर्द, जोड़ों का दर्द, हड्डियों का दर्द, मांसपेशियों में होने वाले दर्द, दोस्तों आपको बता दें कि जितने भी शरीर में दर्द होते हैं वो सिर्फ वात दोष यानी कि वायु दोष की वजह से होते हैं। जैसे हमारे शरीर में पेट में गैस का बनना, और जब हमारे पेट में गैस बनती है तो वो हमारे बॉडी में सर्कुलेट होती है, और जब वो पूरे बॉडी में सर्कुलेट होती है तो वो गैस यानी कि हवा जोड़ों में जाकर इकट्ठी हो जाती है, धीरे-धीरे इकट्ठी होने लगती है और इस वजह से दर्द होता है। इस दर्द को आप खत्म करना चाहते हैं, बॉडी में अगर सूजन है, बॉडी में दर्द है और इसे आप जड़ से खत्म करना चाहते हैं तो सुबह खाली पेट फीके दूध के साथ बासी रोटी का सेवन करें। इसके अलावा अगर आप कब्ज यानी कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम से गुजर रहे हैं तो भी आप इसका सेवन कर सकते हैं। बासी रोटी में दोस्तों ताजी रोटी की अपेक्षा फाइबर ज्यादा होता है, जिससे आपके डाइजेशन को मजबूत करता है। जब आप बासी रोटी को दूध के साथ सेवन करते हैं तो यही फाइबर आपकी आंतों को साफ करता है। आंतों की सफाई होने से आपकी पूरी बॉडी डिटॉक्स हो जाती है। वजन को कम करने के लिए भी बासी रोटी बहुत हेल्प करता है। बासी रोटी के सेवन से आपका मेटाबॉलिज्म प्रोसेस बूस्ट होता है।
कुछ लोगों को लगता है कि वजन को कम करना बहुत ही मुश्किल है, क्योंकि वजन कम करने के लिए हमें डाइट प्लान या जिम या एक्सरसाइज करना पड़ता है, जो कि कई लोग नहीं कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आप भी अपने वजन को बिना एक्सरसाइज, बिना जिम, बिना डाइट प्लान के कम करना चाहते हैं तो बासी रोटी फीके दूध के साथ सुबह खाली पेट सेवन करें। इससे आपका मेटाबॉलिज्म प्रोसेस बूस्ट होता है, क्योंकि जब आपका वजन बढ़ता है तो उसका कारण होता है आपकी बॉडी में मेटाबॉलिज्म रेट का कम होना। मेटाबॉलिज्म यानी कि जो भी आप कुछ खाते हैं उसे एनर्जी में कन्वर्ट होने के प्रोसेस को मेटाबॉलिज्म कहते हैं। अगर आप अपने बॉडी के मेटाबॉलिज्म प्रोसेस को फास्ट कर लें तो आप अपने वजन को आसानी से कम कर सकते हैं, क्योंकि जो कुछ भी आप खाना खाएंगे वो आपके एनर्जी में जल्दी कन्वर्ट होगा और आपकी कैलोरी जल्दी बर्न होगी, जिससे आपका वजन तेजी से कम होने लगेगा। इसके अलावा अगर आप सुबह उठकर एक्सरसाइज करते हैं, जिम जाते हैं, तो भी आपको बासी रोटी बहुत फायदा दे सकती है, क्योंकि बासी रोटी खाने से मांसपेशियां मजबूत होती है और आपकी बॉडी को बहुत ही ज़्यादा एनर्जी मिलती है। बासी रोटी हमारे शरीर के टेम्परेचर को भी कंट्रोल में रखती है। अगर आप गर्मियों के दिनों में बासी रोटी का दूध के साथ सेवन करते हैं तो इससे आप लू से बच सकते हैं और शरीर के टेम्परेचर को कंट्रोल में रख सकते हैं, जिससे हार्ट अटैक का खतरा भी नहीं होता है। तो इस तरह दोस्तों, बासी रोटी खाकर आप शरीर की कई सारी बीमारियों को जड़ से खत्म कर सकते हैं। आशा करता हूं आपको वीडियो ये जानकारी अच्छी लगी होगी, फायदेमंद लगी होगी। इस वीडियो को शेयर कीजिए, अपने दोस्तों और परिवार के सदस्यों के साथ शेयर कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक करते जाइए। तो अगले वीडियो में एक नई जानकारी के साथ फिर से हाजिर होता हूं दोस्तों। तब तक अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए।